हे गाईस आप देखरों इंजिन स्टर्ट सो गाईस आज मैं आप सबको दो बाइक के अंदर कॉंपेर करके दिखाना जारू जारू जया दोस्तों एक है बाजाज पालसर 125 नियमन और दूसरा है हीरो ग्लामार 125 ब्यस पोड इन तोनों बाइक के अंदर आज मैं आप सबको डि के ही कंपेर करेंगे उसके पाथ सब कुछ पाट पाट करके सब कुछ कंपेर करेंगे अब बात करते हीरो ग्लामार की हीरो ग्लामार पे क्या दिजाइन दिखनों को मिलता है हम देख लेते हैं एक बार सो गाईस यह रहा हीरो ग्लामार इसका जो आउट लुकिंग है जो यूंकि पालसर का डिजाइन एक तोम फैमिली बाइक के जैसा ही है और वो स्टाइलिस पी ज्यादा है और यंग जनरेशन के लिए पालसर नाम ही काफी है सो गाइस चले जाते हैं पालसर की वोड़ और हम एक एक करके सभी पाट की कॉंप्यार करेंगे इस बाइक पे आपको डिजिटल मीटर दिखनो को मिलता है और यह है सामने का ससकंसन टेलिस्कोबिक ससकंसन दिखनो को मिलता है और 240 mm का डिस ब्रेक है सामने पे डिस ब्रेक प्रवाइड करता है कॉंपनी और सामने की टायर की जो size है वो 80, 100, 17 tubeless टायर है सामने और पीछे दोनों टायर ही tubeless दिखनों को मिलता है पलसर पे अपको इन दोनों बाइक के अंदर कीमत पे आपको काफी फरक दिखनों को मिलेगा अब बत करते हैं इसकी headlight की design की यहाँ पे आपको stylish headlight की design देखनों के मिलता है यह बाड़ा भोल 35 wattage का है यह halogen है LED नहीं है So guys glamour का हम देख लेते हैं कि इन चीजों पे क्या क्या है different देखनों के मिलता है अब बत करते हैं इसकी सामने के tire की size की यहाँ पे 80, 118, 47P tubeless tire आपको देखनों के मिलता है दोनों bike पे ही tubeless tire है लेकन tire के size पे थोरा सा changes हमें देखनों के मिला Palsar पे 80, 117 था यहाँ पे 80, 118 है यानि भी थोरा सा changes है अब बत करते हैं इसके braking की यहाँ पे drum brake देखनों के मिलता है आपको Palsar पे disc brake है इन तीनों चीजों पे compare करके हमें मिला सामने की braking पे, सामने की headlight की design पे और सामने की tire की size पे हमें different देखनों के मिला फिर हम चले जाते है Palsar की और और पी parts को हम compare करके देखेंगे तो guys आप बत करते हैं इसकी meter capacity की यहाँ पे आपको digital meter दिखनों को मिलता है इसकी जो rpm है वो analog है और speed meter जो है वो digital है बाके सब digital है अगर इसकी handling की बात की जाए तो new model का stylish handling की design आपको दिखनों को मिलता है यहाँ पे आप handling को देख सकते हो काफी stylish handling है 11.5 liter की fuel tank capacity आपको दिखनों को मिलता है इस bike पे इस bike की oil tank के साथ इसकी जो seat की design है वो एक दों matching करता है नाइस looking provide करता है on road पे इसकी कीमत करिवन 84,000 के असपास पे है अगर इसकी bag light की बात की जाए तो यहाँ पे LED bag light की design जो है वो काफी nice है stylish है अब बात करते है glamour की वहाँ पे देखते है क्या क्या changes मिलता है इसकी जो handle capacity है वो भी nice है लेकर पालसर से compare के आ जाए तो पालसर का ही बेटर है और इसकी जो meter capacity है वो speed meter, analog है बागे सब digital है यह भी digital है अगर इसकी fuel capacity की बात की जाए तो यहाँ पे आपको 13.6 liter की fuel capacity की tank मिलता है अब बत करते हैं इसकी backlight की design की यहाँ पे देखो काफी nice design है लेकर पालसर का ही इससे भी वेटर है यह bulb है लेकर पालसर का LED था अब बत करते हैं पालसर की पीछे की suspension की यहाँ पे twin gas sock suspension आपको देखने को मिलता है फिर से हम इन सभी चीज़ों की compare करेंगे और पीछे की tire की size की बात की जाए तो 190 17 का size है पीछे की tire की tubeless tire है और पीछे का जो braking है पो ड्राम brake है 130 mm का अब बत करते हैं ग्लामर की पीछे की suspension की यहाँ पे 5 step adjustable hydraulic sock absolute suspension आपको देखने को मिलता है यानि की इन दोनों bike के अंदर पीछे की suspension पे हमें धोरा सा changes दिखने को मिला अब बत करते हैं पीछे की tire की size की यहाँ पे 3.00 18 52 P6 PR का size है पीछे की tire की दोनों bike के अंदर पीछे की tire पे हमें changes दिखने को मिलता है पीछे की braking है दोनों bike के ही drum brake है और यह 120 mm का है पीछे की braking पे कोई changes नहीं है दोनों brake ही drum brake 160 mm है चलिए आप दोनों bike के engine की बात करते हैं पालसार पे आपको 4 stock 2 valve doings part DTSI 124.4 CC का engine दिखने को मिलता है इसकी max power 11.8 PS 8500 RPM max torque 10.8 Nm 6500 RPM अब बात करते हैं glamour की यहाँ पे air cold 4 stock single cylinder OAC 124.7 CC का engine है इसकी max power 6.72 KW 7000 RPM max torque 10.35 Nm 4000 RPM यानि की engine की power पे आपको बहुत ही फरक दिखने को मिलता है जो की pulsar का बहुत ही power ज़ादा है gear पे changes है 5 gear pulsar पे है glamour पे 4 gear है दोनों ही bike पे आपको kick and self दोनों ही available दिखने को मिलागा so guys आप कौन सा bike खड़िना चाते हो मुझे comment box पे जुरूर बताना मैंने compare करके आप सब को details में सब कुछ दिखाया guys वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो जुरू like and share करना और मेरे चैनल को जुरूर सब्सक्रेब करना